हेलो दोस्तों, SUKH SAMRIDHI UPAY में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि सावन का महीना आने वाला है और कांवरिये बहुत ही ज़्यादा उत्साहित हैं कांवड़ लाने के लिए, क्योंकि bholenath को मनाने का टाइम आ गया है। भोले की कृपा दृष्टि पाने के लिए लोग कांवड़ लेके आते हैं और जिनकी मन की मुरादें पूरी हो गई हैं, जिन्होंने बोल कबूल कर रखी थी कि बाबा कांवड़ लेके आएंगे, वो लोग कांवड़ के लिए तैयार हो गए हैं। कि हमें बताऊंगी कि कांवड़ के क्या क्या महत्व हैं और कितना खर्चा आता है कांवड़ लाने में, कौन कौन सी कांवड़ ली जाती हैं, सभी बातें मैं डिटेल में करूंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को, जो आगे आपको ऐसी ऐसी वीडियो मिलती रहें। तो जैसा कि देखा जाता है कि कांवड़ चार तरह की होती हैं। कांवड़ सामान्य कांवड़ होती है, एक सामान्य कांवड़ होती है जिसमें डंडे लगे हो डंडे लगे रहता है और उसमें दोनों तरफ गंगा जल लगाया जाता है। वो सिम, सिंपल कांवड़ होती है, वो हम कहीं भी रख सकते हैं, कहीं भी हम बैठ सकते हैं उसे रख के, वो बैठी कांवड़ ही मानी जाती है, उसे रखकर हम कुछ भी अपना काम कर सकते हैं। दूसरी कांवड़ मानी जाती है हमारी डाक कांवड़, वो बहुत ही कठिन मानी जाती है। ये कांवड़ हमारी डीजे के द्वारा लाई जाती है। डीजे पर पंद्रह बीस लड़के होने चाहिए और जब भी ये डाक कांवड़ जो होती है ये हमेशा भाग भाग कर उठाई जाती है कि एक ने उठाई फिर वो भागा, फिर दूसरे ने उठाई वो भागा, इस तरह से इस कांवड़ में कभी रुकते नहीं हैं। और इस कांवड़ का बहुत ही विशेष महत्व है, बहुत ही कठिन कांवड़ कही गई है। जो कोई भी भगवान की कैसी भी कांवड़ हो, जो कोई भी लाता है, कृपा दृष्टि भगवान bholenath की उस पर बनी रहती है। और तीसरी कांवड़ होती है हमें दी खड़ी कांवड़, ये भी बहुत कठिन कांवड़ है। इसे ज़मीन पर कभी नहीं रखा जाता है और इसे सिर्फ कंधे पर ही रखा जाता है। इसमें भी चार से छः लोग का ग्रुप होता है जो ये कांवड़ खड़ी कांवड़ लाता है। और हम इसे खड़ी कांवड़ में अगर हम दूसरों को देकर इसमें हम अन्न जल का ले सकते हैं। और एक होती है तांडी कांवड़, तांडी कांवड़ भी बहुत कठिन होती है। ये ज़मीन पर लेट कर लाई जाती है। इसका महत्व भी बहुत माना जाता है क्योंकि ये जो हमारी हमने जो मुरादें मांगी हैं bholenath की कृपा से, हमारी जो बहुत लंबी समस्या थी, कठिन समस्या थी, bholenath से हमने मांगी थी, वो हमारी पूरी हो गई है। तो लोग बाग ये तांडी कांवड़ भी लाते हैं। bholenath क्योंकि सबके वो हैं तो सबकी मुरादें पूरी करते हैं, तो बाबा पर जितनी भी आस्था बनती है लोग उसी तरह से कांवड़ लाते हैं और बाबा उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। और इस पर भी एक कहानी थी, क्या हुआ था कि जब समुद्र मंथन हुआ था, अमृत और विष पर देवताओं और असुरों का युद्ध हो रहा था। तो क्या हुआ था, जब उनमें से विष निकला था समुद्र मंथन में, वो कालकोट नाम का विष भगवान शिव ने खुद ने पी लिया था। उनका जो कंठ था वो नीला पड़ गया था और जो कंठ नीला पड़ने की वजह से ज्वाला जलने लगी थी। जो उनके कंठ में ज्वाला जलने लगी थी तो सभी देवता इकट्ठे होकर गंगा जल लेकर आए थे और उनकी ज्वाला को शांत करने के लिए उन्हें पिलाया जा रहा था, उनके ऊपर डाला जा रहा था। तो देखा जाता है कि जो ये कांवड़ का महत्व है वो इसी तरह से माना जाता है कि भगवान शिव ने जो कंठ, जो विष पिया था, उसकी तपन, उसकी तपस, उसकी जलन को शांत करने के लिए भोले कांवड़ लेकर आते हैं। इसमें कोई खर्चा क्या आता है? इसमें कोई ज़्यादा विशेष खर्चा नहीं आता है आपका। जब भी आप कांवड़ लेने जाते हैं तो सिर्फ आपका आपका या तो जाने का किराए का खर्चा आता है और आप जो ड्रेस पहनते हैं नारंगी कलर की, उसका खर्चा आता है और कांवड़ को सजाने का खर्चा आता है। खाने पीने का, दवाई का सब खर्चा हमारी प्रशासन उठाती है। जगह जगह पर भंडारे लगाए जाते हैं, बहुत ही कांवड़ से सेवा की जाती है और जितनी भी परेशानियां हैं वो बाबा bholenath हर लेते हैं। जब भी आप डाक कांवड़ लाते हैं तो वो पंद्रह बीस लोग लेके आते हैं तो उसमें ज़्यादा खर्चा हो जाता है। उसमें ज़्यादा इसलिए खर्चा आता है क्योंकि वो डीजे का, हर चीज़ का, तेल का खर्चा सब मिला के, ये चीज़ें मिला के सब तीन हज़ार के करीब, एक व्यक्ति का तीन हज़ार के करीब खर्चा आ जाता है। और आपको क्या लेके जाना है, आपको अपने साथ लेकर जानी है मेडिसिन। और वैसे तो जगह जगह कैंप लगाए जाते हैं, लेकिन अपने साथ मेडिसिन ले जाना और गर्म पट्टियाँ ले जाना और ऑइंटमेंट की क्रीम लेकर जाना, आपको दर्द की क्रीम और जख्म की क्रीम लेकर जाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कुछ नहीं पता लगता किस टाइम हमको ज़रूरत पड़ जाए। तो आपको पेन किलर भी लेकर जाना है। ये सब चीज़ें लेकर आपको कांवड़ यात्रा में जाना है। और जब भी आप कांवड़ यात्रा में जा रहे हों, आप टीका करवा के जाएं, आप अपने घर के बच्चों को कुछ रुपए दे के जाएं, उससे बहुत शुभ माना जाता है। ये कांवड़ बोल कबूल के लिए की जाती है, तो बाबा सब पर अपनी मेहर करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आपको आगे वीडियो मिलती रहें। जय भोले की।